दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ऑलरेडी हमने mathematical logic स्टार्ट किया है, एक लेक्चर मैंने इसके ऊपर अपलोड कर दिया। उस लेक्चर में मैंने पूरा का पूरा बेसिक बताया कि किस तरह से स्टेटमेंट क्या होता है, टाइप्स ऑफ सेंटेंस क्या होता है, स्टेटमेंट और सेंटेंस के बीच में डिफरेंस क्या होता है, ओपन सेंटेंस क्या होता है, ट्रूथ टेबल क्या होता है, ट्रूथ टेबल में हम कैसे टेबल्स को लर्न करेंगे, सिंपल सा पूरा ट्रिक बता दिया हूं। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा एक्सरसाइज। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा होगा तो प्लीज जाके प्लेलिस्ट में से देख लेना याद से। Then इसके बाद आपको एक्सरसाइज सॉल्व करना है। एक्सरसाइज फिर सॉल्व करोगे वन बाय वन, आप, आप आराम से सब कुछ सॉल्व कर सकते हो। अब देखो, थोड़ा सा बहुत मैं चीज़ों को फिर से रिवाइज कर दे रहा हूँ। एक लेक्चर्स में, नेक्स्ट लेक्चर में हम थोड़ा सा पीछे के लेक्चर की चीज़ों को हम रिवाइज करते हैं। अब देखो, इसके अंदर सबसे पहला क्या होता है कि स्टेटमेंट क्या होता है। तो हमें सभी टाइप्स के सेंटेंस के बारे में पता है कि असर्टिव सेंटेंस कौन सा होता है, दूसरा कि आपको इंपरेटिव पता है जहाँ पे हम ऑर्डर देते हैं, जहाँ पे आपको इंट्रोगेटिव पता है जहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क पूछते हैं, और एक्सक्लेमेटरी मतलब आपको पता है, आप अपने लैंग्वेज में याद रखो जहाँ पे उल्टा आय वाला सिंबल आता है। तो ऑलमोस्ट आपको ये सब चीज़ें तो पता है। अब जो हमारा स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट क्या होता है, तो मैंने बोला था मुंबई, एक ही सिंपल सा मैं एग्जांपल लेता हूं, Mumbai is the capital of Maharashtra. Mumbai is the capital of Maharashtra अगर मैंने आपको बोला तो आप बोलोगे यस, हाँ मुंबई तो महाराष्ट्र का कैपिटल है, मतलब ये सही है। बोलोगे हाँ हाँ सही है। तो जिसमें हम सही और गलत मतलब ट्रू और फॉल्स मैं बता देता हूं, उसे मैं क्या बोलूंगा, स्टेटमेंट बोलूंगा। अगर मैं बोलूंगा what is your name, अब बताओ what is your name में आप मुझे, मुझे ट्रू और फॉल्स क्या बताओगे? मैं बोलूंगा गॉड ब्लेस you, आप मुझे इसमें ट्रू और फॉल्स क्या बताओगे बताओ। तो ऐसे अगर मैं बोलूंगा कि bring one glass of water, इसके अंदर आप मुझे ट्रू और फॉल्स क्या बताओगे? तो ऐसे सेंटेंस जो हैं वो स्टेटमेंट नहीं होंगे। पर वैसे सेंटेंस जिसके अंदर हम ट्रू और फॉल्स बता देंगे उसे हम क्या बोलेंगे, स्टेटमेंट बोलेंगे। तो और कहीं पे भी अगर स्टेटमेंट में सेंटेंस, जैसे आपको क्वेश्चन में कहीं पे भी एक्स दिखा, तो एक्स अगर कहीं पे दिखाई दिया, ऐसा अगर समझो दिखाई दिया x minus three equal to eleven, ऐसा रहा तो समझ जाना ये ओपन सेंटेंस है। मैंने ये भी एक्सप्लेन कर दिया पर एक बार रिवाइज करा दे रहा हूँ। ओपन सेंटेंस है और ओपन सेंटेंस भी जो है स्टेटमेंट नहीं होता। बट साथ में अगर ऐसा लिखा है वन टू ऐसा लिखा है तो समझ जाना ये स्टेटमेंट है, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं वैल्यू पुट करूंगा तो मैं यहाँ पे बता सकता हूँ कि ये ट्रू है कि फॉल्स है। जिसमें मैं ट्रू और फॉल्स बता सकता हूँ फिर वो स्टेटमेंट के फॉर्म में आ जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। First question, state which of the following are statement justify in case of statement state its truth value. हमें क्या करना है, इसका ट्रूथ वैल्यू बताना है। अब देखो यहाँ पे पहला है five plus four which is equal to thirteen. अब मुझे बताओ five plus four equal to thirteen होता है क्या? फाइव प्लस फोर अगर मैं करूंगा तो फाइव प्लस फोर दोस्तों कितना होगा, नाइन होगा। तो five plus four equal to thirteen ये क्या है, रॉन्ग है। ये रॉन्ग है मतलब ये क्या है, फॉल्स है। और जहां पे मैं ट्रू और फॉल्स बता देता हूं उसे मैं क्या बोलता हूं, स्टेटमेंट बोलता हूं। क्या बोलता हूं दोस्तों, स्टेटमेंट। तो मैं यहां पे क्या लिखूंगा, यहां पे मैं लिखूंगा इट इज अ स्टेटमेंट. मैं क्या लिखूंगा, it is a statement, it is a statement, Its truth value, its truth value is F. मैंने एफ क्यों लिखा बताओ? मैंने एफ इसलिए लिखा क्योंकि फाइव प्लस फोर कितना आता है दोस्तों, फाइव प्लस फोर नाइन होता है, और नाइन कभी भी थर्टीन को इक्वल नहीं होता, इसलिए क्या हो गया, फॉल्स हो गया। Then second question x minus three. अरे सर आपने तो बताया था जहां पे भी एक्स आएगा वो क्या होगा, ओपन सेंटेंस होगा। तो डायरेक्ट हम यहां पे लिख सकते हैं it is an open sentence, it is an open sentence. और अगर ये ओपन सेंटेंस है तो ये स्टेटमेंट होगा क्या, नहीं होगा। It is not a statement, ऐसे लिखना है, it is not a statement. अगर आप अच्छे से सिस्टमेटिक ध्यान दोगे, देखो लास्ट में बोर्ड एग्जाम तक मैं आपको थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चन दूंगा, पूरा का पूरा आप एटी आउट ऑफ एटी लेकर आओगे। थर्टी टू फोर्टी एक पार्ट में मैं आपको अराउंड ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन दूंगा, दूसरे पार्ट में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, मतलब फोर्टी फाइव फिफ्टी क्वेश्चन में पूरा का पूरा सिलेबस आपको पता चल जाएगा। इसलिए, और इस बार मैंने किया भी है, अगर आप मेरे वीडियोस अगर आप देखोगे, अगर आप मार्च मंथ में अगर आपने देखा होगा तो हमने बहुत हेल्प किया था और पूरा का पूरा एटी आउट ऑफ एटी मार्क्स का पेपर हमने जो दिया था वही आया था। इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये सब एग्जाम में नहीं आने वाला है, इसलिए मुझे पता रहेगा, मैं बताते जाऊंगा एग्जाम में क्या आने वाला है क्या नहीं आएगा, पर हमें आगे की चीजों को समझने के लिए इसको समझना पड़ेगा। नेक्स्ट है क्लोज दी डोर। अब बताओ क्लोज दी डोर एक ऑर्डर है, ऑर्डर है मतलब ये क्या इंपरेटिव सेंटेंस है। तो यहां पे आप लिखोगे, यहां पे क्या लिखोगे, it is an imperative, imperative sentence. अगर ये इंपरेटिव सेंटेंस है तो यहां पे आप क्या लिखोगे, it is not a statement. ऐसे आप बच्चों की तरह लिख सकते हो। तो एक सिंपल सा पार्ट आपको आई थिंक मुझे ऐसा लग रहा है कि समझ में आया होगा। नेक्स्ट, अब देखो zero is a complex number, मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। देखो ये जीरो है, जीरो के साथ मैं ऐसा लिख सकता हूं जीरो प्लस आई लिख सकता हूं, और जिसके अंदर आई दिखाई देगा, देखो जीरो आई मतलब जीरो ही होता है। तो अगर जीरो के साथ आई आ गया, अगर आई आया तो मतलब वो क्या कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो मतलब जीरो क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर होता है। तो दोस्तों मतलब यहाँ पे मैं बता सकता हूँ कि हाँ ये जो स्टेटमेंट दिया है वो सही है। अगर ये सही है और गलत अगर मैं बताऊंगा तो ये क्या है, स्टेटमेंट है। तो मैं यहाँ पे अब लिख सकता हूँ, यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, it is a statement, it is a statement, और आगे क्या लिखूंगा, its truth value, its truth value is क्या है, सही है ना, कैपिटल टी आएगा। अब देखो यहां पे please get me breakfast, please get me breakfast. अब बताओ यहां पे अब आपको ये एक क्वेश्चन आपके लिए दे रहा हूं, बताओ कि ये कौन से टाइप का, ये तो स्टेटमेंट तो है नहीं, पर कौन से टाइप का सेंटेंस है। अगर आपको नहीं पता चल रहा है तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो प्लीज याद से देखो। Can you speak in Marathi, interrogative. Interrogative मैंने आपको बताया था जहां पे क्वेश्चन मार्क होता है, तो यहां पे क्या लिखोगे, it is an interrogative sentence and therefore it is not a statement. यहां पे देखो, ये देखो यहां पे कुछ वैल्यूज दिए हैं, x इक्वल टू सेवन है, तो इसको गलती से ओपन सेंटेंस मत लिख देना। अब देखो यहाँ पे अगर ऐसा है तो ये क्या स्टेटमेंट है, तो डायरेक्ट क्या लिखोगे, it is, it is a statement, it is a statement. अब ये स्टेटमेंट है, अब ये रॉन्ग है कि राइट है, तो यहाँ पे जो सेवन है ना यहाँ पे पुट करो। अब देखो यहाँ पे मैं पुट करके दिखा रहा हूँ, ऐसे पुट करने की जरूरत नहीं है, बस आपके लिए दिखा रहा हूँ। ये देखो सेवन का स्क्वायर माइनस यहाँ पे भी सेवन प्लस सेवन, अब ये फोर्टी नाइन आएगा यहाँ पे। यहाँ पे देखो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू प्लस सेवन, और अगर आप सॉरी यहाँ पे भी माइनस है, हम्म, एक काम करता हूँ इसको फिर से लिख देता हूँ माइनस। हम्म, अब देखो यहाँ पे सेवन है, अब देखो मैं पुट कर रहा हूँ यहाँ पे सेवन का स्क्वायर, यहाँ पे सेवन और यहाँ पे सेवन। सेवन का स्क्वायर कितना होगा दोस्तों, फोर्टी नाइन होगा। सिक्स सेवन जा कितना होगा, forty two and then seven. अगर आप सिस्टमेटिक अगर करोगे तो यहाँ पे forty nine minus forty two कितना होगा, सेवन होगा, और ये माइनस सेवन यहाँ का, तो फाइनली आंसर जीरो आ रहा है। मतलब यहाँ पे जो भी दिया है सॉल्व करने के बाद, ये वैल्यू डालने के बाद इसका आंसर ये आ रहा है। आ रहा है मतलब, मतलब ये पता चल रहा है कि मतलब ये इसका सॉल्यूशन है, मतलब ये क्या आएगा, hence its, its truth value, its truth value is capital T, मतलब इसका ट्रूथ वैल्यू क्या आएगा, कैपिटल टी आएगा। Next, write the following compound statement symbolically. हमें क्या करना है, इसको सिंबॉलिक फॉर्म में लिखना है। अब सिंबॉलिक फॉर्म के लिए थोड़ा सा एक रिवीजन तो बनता है। सिंबॉलिक फॉर्म के लिए आपको मैं बता दूं, ऑलरेडी मैंने इसके पहले वाले लेक्चर में सब कुछ बताया है। जहां पे भी दोस्तों आपको एंड दिखाई देगा, जहां पे भी आपको एंड दिखेगा, बाद में आपको और दिखेगा, आपको नॉट दिखेगा, सब बताते जा रहा हूं, नॉट दिखेगा, जहां पे भी आपको if then दिखेगा, और जहां पे भी इफ एंड ओनली इफ, मैं ऐसे लिख रहा हूं पर इफ एंड ओनली इफ दिखेगा। अब देखो एंड में एंड ऐसे होता है तो एंड में यही सिंबल आएगा, और में इसका उल्टा, नॉट में निगेशन, if then में सिंगल एरो, और इफ एंड ओनली इफ में डबल एरो। तो ये एटलीस्ट ये आपको ये पूरा का पूरा सिंबल क्या करना है, याद कर लेना। और मैंने इसके पहले वाले लेक्चर्स में ऑलरेडी आपको सिंबल पूरा का पूरा याद कराया है। तो and or not, if then और इफ एंड ओनली इफ। अब देखो यहाँ पे हमें बस सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट करना है, पर सिंबॉलिक फॉर्म में डायरेक्ट नहीं कन्वर्ट कर सकते, सिस्टमेटिक लिखना होता है। तो देखो यहाँ पे मैं लेट पेन चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे देखो मैं क्या कर रहा हूँ, लेट पी लूंगा, स्मॉल पी और स्मॉल क्यू। इसमें दो स्टेटमेंट है, नागपुर इज इन महाराष्ट्र, तो यहां पे मैं लिखूंगा Nagpur is in Maharashtra, Nagpur is in Maharashtra. और दूसरा क्या लिखा हुआ है, Chennai, Chennai is in Tamil Nadu. Tamil Nadu आप में से कितने लोग गए हैं जल्दी कमेंट करके बताओ। Nagpur is in Maharashtra and Chennai is in Tamil Nadu. आपको क्या करना है, the given, the given statement, ये सब अच्छे से लिखना होता है मार्क्स अगर अच्छा लाना है तो, in symbolic form, in symbolic form is given statement in symbolic form is, इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या आएगा, पहला वाला क्या है पी है, दूसरा वाला क्या है क्यू है, पहला वाला पी है, दूसरा वाला क्यू है। और मुझे बताओ दोनों के बीच में दोस्तों क्या आया है, तो दोनों के बीच में अगर ध्यान से देखोगे, अगर प्यार से देखोगे तो दोनों के बीच में एंड आया है। हाँ, अब एक और चीज मैं बता दूं, एंड बट, बट वर्ड भी आया ना तो सो भी समझ जाना वो एंड he है। तो जहां पे यहाँ पे एंड आया है तो हम क्या करेंगे, इसका सिंबॉलिक फॉर्म में हमने इसको एंड फॉर्म में क्या कर दिया, कन्वर्ट कर दिया। तो इस तरह से आपको सिस्टमेटिक आंसर लिखना है। अब देखो यहाँ पे ट्राइंगल इज इक्विलेटरल, ये आपका पी हो जाएगा, ट्राइंगल इज आइसोसेलेस, ये आपका क्यू हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे पी लिखना है, यहाँ पे क्यू लिखना है। यहाँ पे क्या लिखोगे बोलो, जल्दी से फास्ट बोलो, यहाँ पे क्या लिखोगे, ट्राइंगल लिख के दे दे रहा हूँ, ट्राइंगल इज इक्विलेटरल, इक्विलेटरल, और यहाँ पे क्या लिखोगे, ट्राइंगल, ट्राइंगल इज आइसोसेलेस। अब triangle is equilateral and triangle is isosceles आपने लिखा। अब आपको क्या करना है, सिंबॉलिक फॉर्म में इसको क्या करना है, कन्वर्ट करना है। सिंबॉलिक फॉर्म जैसे मैंने ऊपर लिखा वैसे ही लिखना है, मैं थोड़ा डायरेक्ट लिख रहा हूँ। सिंबॉलिक फॉर्म क्या आएगा बताओ, पी लिखा आपने, क्यू लिखा आपने। अब बताओ यहाँ पे बीच में क्या है, बीच में अगर आप देखोगे और है तो ये और का सिंबल हो गया, ये देखो एंड का, ये और का सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। देन इसके बाद the right, the angle is right angle, right angle if and only if it is, it is of measure 90 degree. अब देखो यहाँ पे पी क्या लिखोगे और यहाँ पे क्या क्यू क्या लिखोगे, लेट करके लिखो। ले, अ, पी क्या लिखोगे, एंगल इज राइट एंगल, क्या लिखोगे, the angle, the angle is right angle आपने लिख दिया। The measure of angle is 90। दूसरा क्या लिखोगे, Angle measure is 90। अपनी तरह से आप अपने से स्टेटमेंट फ्रेम कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे इसका सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट करना है, कौन से फॉर्म में करना है, सिंबॉलिक फॉर्म। अब सिंबॉलिक फॉर्म क्या आएगा, P है, Q है, इफ एंड ओनली इफ, याद करो इफ एंड ओनली इफ के लिए मैंने क्या बताया था, याद है लास्ट वाला डबल एरो, तो बस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ऐसे डबल एरो आएगा। आई थिंक आपको लग रहा है बहुत ईजी है, ये आपका फाइनल आंसर है। अब देखो यहाँ पे angle is neither acute nor obtuse. अब देखो यहाँ पे मैं कुछ, ये मैं जानबूझ के एक क्वेश्चन लिया हूं, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे मिस्टेक करते हैं। आपको क्या लिखना है, लेट पी लिखना है और क्यू लिखना है। अब क्या लिखा है, एंगल इज नाइदर एक्यूट, पर आपको लिखते टाइम कभी भी स्टेटमेंट में नॉट नहीं लिखना है। मैं यहां पे डायरेक्ट लिखूंगा angle, angle is acute, angle is acute. देखो मैंने नाइदर वर्ड जो लिखा था, नाइदर, उसको मैंने नहीं लिखा। कभी भी याद रखना पूरे लॉजिक में कहीं पे भी नॉर नाइदर ये सब लिखा रहेगा तो वो आपको स्टेटमेंट में लिखना नहीं है। अब देखो यहाँ पे अब दूसरा है कि नॉर नॉर ऑब्ट्यूस, तो डायरेक्ट मैं क्या लिख रहा हूँ, angle is, angle is obtuse, angle is obtuse. अब आपने ये लिख दिया, अब इसका आपको क्या करना है, सिंबॉलिक फॉर्म लिखना है। क्या लिखना है, symbolic form, symbolic form of given statement. देखो पहला क्या है, पी है, दूसरा क्या है, क्यू है। अब यहां पे angle is neither acute nor obtuse, यहां पे क्या लिखा है, angle is neither acute nor obtuse. अब देखो यहां पे नाइदर मतलब ये माइनस हो गया, नॉर मतलब ये भी माइनस हो गया, और जब भी नाइदर और नॉर आए तो बीच में आपको क्या लेना है दोस्तों, एंड लेना है। याद रखना बीच में क्या लेना है आपको, एंड लेना है, भूलना नहीं है। जब भी नाइदर और नॉर आए तो बीच में आपको क्या लेना है, एंड लेना है। तो आई थिंक यहां तक का पार्ट आपको सिस्टमेटिक समझ में आ गया होगा। देन इसके बाद अब नेक्स्ट है, if triangle ABC is right angle at B then measure of angle A plus measure of angle C is 90। तो ये आपका क्या हो गया, क्यू हो गया, ये आपका क्या हो गया, पी हो गया, और आप इसको कौन से फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, पी और क्यू के फॉर्म में हो गया कन्वर्ट। इफ देन आया था ना। नेक्स्ट है Hima Das wins gold medal if and only if, if she run fast. अब देखो यहाँ पे Hima Das won gold medal, ये एक हो गया आपका पी। शी रन फास्ट मतलब हिमा रन फास्ट, ये क्या हो गया आपका क्यू हो गया, और आपको यहाँ पे पी और क्यू है, और इफ एंड ओनली इफ है तो डबल एरो के फॉर्म में आप दे दो। देन इसके बाद नेक्स्ट है आपका write the truth value of the following. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं साथ में आपको आईएमपी मार्क भी करते जाऊंगा। आपको फर्स्ट एक्सरसाइज अगर कभी प्रैक्टिस करना है तो आपको हमेशा क्वेश्चन नंबर थर्ड ही करना चाहिए, याद रखना हमेशा कौन सा क्वेश्चन करना है, क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब देखो मैं सबसे पहले ना, जैसे हमने पीछे क्वेश्चन सॉल्व किया ना, उसी तरह से इस क्वेश्चन को हम बनाएंगे। हम यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे let P और क्यू। पी क्या आएगा, फोर इज ऑड, यहां पे देखो मैं लिख रहा हूं फोर इज ऑड, और यहां पे मैं लिखूंगा वन इज प्राइम, लिखा मैंने। अब इसको मैं सिंबॉलिक फॉर्म में भी कन्वर्ट करूंगा। Symbolic form is, symbolic form क्या आएगा दोस्तों इसका, पी क्यू और साथ में बीच में क्या और है, ये देखो ना और, और मतलब ये होता है। अब हमें क्या करना है, बस पता है इसका ट्रूथ वैल्यू निकालना है। मतलब इतना पार्ट तो मैंने पीछे की तरह ही कर दिया, अब नया पार्ट इसमें क्या करना है, तो स्टेटमेंट के ट्रूथ वैल्यू निकालो। उसके पहले मैं आपको ऑड क्या होता है, इवन क्या होता है थोड़ा सा बता दूं। ऑड, इवन, प्राइम, हाँ ऑड नंबर मतलब क्या होता है, ऐसे नंबर्स वन थ्री फाइव सेवन नाइन, ये याद रखना, ये क्या है, ऑड नंबर है। कहीं पे भी यूनिट प्लेस पे अगर ये सब नंबर दिखे तो उसे ऑड नंबर बोलेंगे। इवन मतलब क्या होगा, टू फोर सिक्स एट जीरो, ये जो नंबर्स अगर यूनिट प्लेस पे दिखे तो ये क्या आएगा आपका इवन नंबर। प्राइम नंबर मतलब ऐसे नंबर्स जो किसी के टेबल्स में नहीं आते, वो खुद के टेबल में आते हैं। जैसे कि अगर समझो थ्री है, ये क्या है आपका प्राइम नंबर है। सेवन आपका क्या है, प्राइम नंबर है। फाइव आपका प्राइम नंबर है। नाइन प्राइम नंबर है क्या, नाइन प्राइम नंबर है क्या? नाइन जो है वो प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि नाइन जो है वो ऑलरेडी किसके टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है। और आपको एक और चीज याद रखना है, जो टू भी है ये भी अपना प्राइम नंबर है। और याद रखना है कि one one neither prime nor composite, याद रखना है कि वन जो है वो कभी प्राइम नहीं होगा, कॉम्पोजिट नहीं होगा। तो ये सब चीजें आपको बेसिक पता होना चाहिए। अब देखो यहां पे अगर मैं देखूंगा तो अगर मैं लिखूं इस स्टेटमेंट का truth value of P is, अब P का जो ट्रूथ वैल्यू है वो क्या आएगा, देखो फोर इज ऑड, फोर क्या होता है ओमकार सर, इवन होता है, तो इसका ट्रूथ वैल्यू क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। वही अगर मैं इसका ट्रूथ वैल्यू लिखूं, truth value of truth value of, Omkar sir ये ड्रॉअर बंद करना, truth value of Q is, Q का ट्रूथ वैल्यू क्या आएगा, वन इज प्राइम। मैंने बोला कि one is neither prime nor composite, तो ये भी क्या आएगा, फॉल्स आएगा। तो दोनों दोस्तों देखो फोर इज ऑड, फोर ऑड नहीं होता, इसलिए उसका truth value of P is false आया और दूसरे का भी ट्रूथ वैल्यू क्या है, फॉल्स आया। पर हमें ओवरऑल स्टेटमेंट का ट्रूथ वैल्यू बताना है, तो हम क्या करेंगे, पी की जगह पे फॉल्स लिखा, हमने यहाँ पे भी फॉल्स लिखा और बीच में क्या है, और है। अब देखो मैंने आपको कुछ बताया था कि यहाँ पे अगर आपको टेबल नहीं याद होगा ना तो यहाँ पे आप आंसर नहीं दे पाओगे। मैंने और से रिलेटेड क्या आपको याद कराया था, if both the values are false then answer is false, otherwise true. देखो दोनों वैल्यूज फॉल्स है, देन आंसर क्या आएगा, फॉल्स आएगा। अगर दोनों फॉल्स नहीं होते तो ट्रू आ जाता। तो यहाँ पे हमारा फाइनली हमारे स्टेटमेंट का जो वैल्यू आया वो क्या है, फॉल्स आया। तो हम लास्ट में लिखेंगे therefore truth value of given statement, given statement is capital F. इस तरह से आपको अगर आप सिस्टमेटिक लिखते हो तो आपको मिलेंगे पूरे के पूरे मार्क्स, अदरवाइज दोस्तों आपको अपने मार्क्स में नुकसान उठाना पड़ सकता है। इस तरह से आपका फॉर्मेट होना चाहिए पूरा का पूरा। अब देखो यहां पे सेकंड वाला मैं सॉल्व कर रहा हूं, लेट पी और दूसरा क्या आएगा क्यू। पी क्या है 64 is a perfect square, 64 is a perfect square, और दूसरा क्या है 46 is a prime number, दूसरा क्या है 64, 46 is a prime number. अब देखो जो पहला वाला जो हमारा स्टेटमेंट है साथ में लिखते जा रहा हूं, यहां पे भी लिख रहा हूं which is, यहां पे भी लिख रहा हूं which is, इस तरह से भी आप लिख सकते हो which is. अब बताओ पहला वाला जो है 64 परफेक्ट स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर मतलब क्या होगा, जैसे कि आप समझो 1 का स्क्वायर 1 होगा, 2 का 4 होगा, 3 का 9 होगा, 4 का 16 होगा, 5 का 25 होगा। सर आप सब कुछ बता दे रहे हो। 6 का 36 होगा, 7 का 49 होगा, 8 का 64 होगा, मतलब ये परफेक्ट स्क्वायर है, मतलब which is true. तो यहां पे क्या आएगा which is true, ये हो गया।
जरा हिल गया तो।
Then इसके बाद सेकंड क्या आएगा 46 is a prime number. 46 जो है वो प्राइम नंबर है क्या? 46 किसी के टेबल में नहीं आता है भाई, 46 2 के भी टेबल में आता है। 46 जो है वो 2 के 2 से पूरा का पूरा डिवाइड होता है, तो ये प्राइम नंबर है क्या? नहीं है। तो ये क्या आएगा which is false. तो ये क्या है फॉल्स है। और अगर ये फॉल्स है तो आप इस तरह से लिख सकते हो its truth value is capital T and its truth value is capital F. नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। अब देखो मैं इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिख रहा हूं, सिंबॉलिक फॉर्म, सिंबॉलिक फॉर्म क्या आएगा बताओ। सिंबॉलिक फॉर्म इसका आएगा P और यहां पे क्या आएगा Q, और दोनों के बीच में <coughs> एंड है, दोनों के बीच में क्या है एंड है, तो एंड का सिंबल दे दिया। अब मुझे बताओ, अब मैं P वाला स्टेटमेंट मेरा क्या था ट्रू है, Q वाला स्टेटमेंट मेरा क्या है फॉल्स है, एंड अब बताओ, अब यहां पे आपको टेबल अगर आप देख देख के आंसर लिख रहे हो ना तो आप एग्जाम में आंसर नहीं लिख सकते, बिना टेबल देखे आपको आंसर देना है। यहां पे एंड लिखा है, अब यहां पे एंड मतलब एंड वाला याद करो, मैंने क्या याद करा था, if both the values are true then answer is true, otherwise false. Both the values are true नहीं है ना, अगर both the values are true है तो आंसर ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स। तो both the values are true नहीं है तो आंसर क्या आएगा फॉल्स। इस तरह से आपको टेबल याद करना है।
राहुल सर कम से कम आपके बोलने के बाद तो लोग याद कर लेते हैं।
टेबल याद करना बहुत जरूरी है, बिना टेबल याद किए अगर आप लिख रहे हो तो बहुत दिक्कत हो जाएगा। और यहाँ पे इसलिए फाइनल हमारा आंसर क्या है, इसका ट्रूथ वैल्यू क्या आएगा कैपिटल एफ।
अब देखो यहाँ पे ये एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, P ले लो, इसमें Q ले लो और बाद में इसको सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट करो। P और Q बीच में एंड है, एंड भी कर दिया मैंने। अब बताओ स्टेटमेंट P है, फाइव प्राइम नंबर है क्या? है क्या five prime number? Yes, five किसी के टेबल में नहीं आता है। तो ये क्या आएगा, पहला वाला स्टेटमेंट हमारा ट्रू है। Then इसके बाद सेवन जो है नाइन्टी फोर को चेक कर लो, सेवन से डिवाइड होता है क्या? सेवन वन जा सेवन। सर आप सब कुछ करा के दे रहे हो। ओमकार सर सेवन के टेबल में ट्वेंटी फोर आता है?
हाँ सर। सेवन के ट्वेंटी ट्वेंटी फोर नहीं नहीं आता।
आता है क्या? ट्वेंटी वन के बाद तो डायरेक्ट ट्वेंटी एट हो जाता है।
ट्वेंटी एट आता है।
तो यहाँ पे तो मैटर हो गया, मतलब ये नहीं होता है, तो ये मतलब क्या हो गया, फॉल्स हो गया। तो यहाँ पे लिखोगे ना सेकेंड वाला, लिखोगे which is false, या तो लिख सकते हो truth value of statement Q is false and therefore final answer क्या आएगा, if both the values are, देखो एंड है, एंड में सर ने क्या याद कराया था, एंड में if both the values are true then answer is true, otherwise false. Both the values are true है क्या? अगर both the values are true then answer true, otherwise false. तो both the values are true नहीं है तो आंसर ट्रू नहीं आएगा, अदरवाइज आंसर क्या आएगा, फॉल्स आएगा। और इसलिए हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या आया, फॉल्स। अब देखो यहाँ पे एक बहुत भारी वाला क्वेश्चन लिया हूं। It is not true that five minus three i is a real number. अब देखो यहाँ पे सबसे पहले इसमें एक ही स्टेटमेंट है, तो आप सबसे पहले लिख दो, और मैंने बोला है कि कभी भी स्टेटमेंट में नॉट नहीं लिखना है, इज अ रियल नंबर, ये आपने लिख दिया। अब ये लिखने के बाद आपको क्या करना है, इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिखना है। सिंबॉलिक फॉर्म, सिंबॉलिक फॉर्म क्या आएगा दोस्तों, पी तो आएगा ही, बट आगे क्या लिखा है, <coughs> नॉट लिखा है, तो निगेशन पी आएगा। और ये जो मेरा स्टेटमेंट है, ये जो हमारा स्टेटमेंट है five minus three i is a real number, भाई आई आया है साथ में, आई आएगा तो क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर होता है। तो मतलब ये इसका जो ट्रूथ वैल्यू है which is, ये स्टेटमेंट जो हमें दिया है वो कैसा है, फॉल्स है कि ट्रू है बताओ? फॉल्स है ना भाई, क्योंकि यहाँ पे एक रियल नंबर लिखा है, एक्चुअली कॉम्प्लेक्स नंबर लिखना चाहिए था। तो क्या आएगा, विच इज फॉल्स, क्या आएगा, विच इज फॉल्स. ये क्या है, फॉल्स है। अब ये अगर फॉल्स है, ये अगर फॉल्स है तो यहाँ पे क्या आएगा, एफ आएगा। और दोस्तों ये भी मैंने आपको पढ़ाया था, निगेशन ऑफ एफ क्या होता है, जस्ट उल्टा, मेल का उल्टा क्या होगा, फीमेल, फीमेल का उल्टा क्या होगा, मेल। तो वैसे ही निगेशन ऑफ एफ का उल्टा क्या होगा, capital T, and therefore the truth value of given statement is capital T. अब देखो ये बहुत ईजी है, जनरली एक एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, बट दिया है क्वेश्चन तो मैं आपको सॉल्व करा के दे देता हूँ। अब देखो यहाँ पे if the statement P and Q are true, मतलब जो पी और क्यू है उसको हमें क्या लेना है, ट्रू लेना है, और आर और एस को हमें क्या करना है, फॉल्स लेना है, और हमें सॉल्व करके इसका ट्रूथ वैल्यू निकालना है। देखो कितना ईजी है, पी Q R, ये वाला मैंने लिखा। अब देखो मैं यहाँ पे P को मुझे क्या लेना है, ट्रू, इसे भी ट्रू, और R को क्या लेना है, फॉल्स। कभी भी इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करना होता है। अब ब्रैकेट मतलब क्या होता है, ये यहाँ पे ब्रैकेट दिया है। अब देखो यहाँ पे एंड है ना, एंड है मतलब both the values are true then answer is true, otherwise false. तो भाई दोनों ट्रू नहीं है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फॉल्स। इसलिए टेबल याद होना चाहिए, टेबल देख के आंसर नहीं लिखना होता है। बहुत सारे टीचर्स को अगर देखोगे ना, ऐसे जाते हैं टेबल ओपन करते हैं और बोलते हैं इसमें से इसलिए यहाँ आंसर आया। भाई टीचर्स को भी तो टेबल याद होना चाहिए, फॉर्मूला टीचर्स को याद होगा तो ही हमारे बच्चों को याद होगा ना। अभी ट्रिगो आने दो, डेरिवेटिव आने दो, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन थर्ड लेसन पता है ना, देखो इतने सारे फॉर्मूले हैं, या तो पांच घंटा बैठ के याद करो, या तो टेंशन मतलब मेरे लेक्चर में आपको पांच घंटा नहीं बैठना होगा, बहुत तरीके से याद कराऊंगा। अब देखो यहाँ पे ये और है, यहाँ पे क्या ट्रू है। अब देखो यहाँ पे ये क्या और है, और मतलब क्या मैंने याद कराया था, both the values are false, और मैं याद रखना both the values are false then answer is false, both the values are false answer is false नहीं होगा, अदरवाइज ट्रू होगा। हो गया, इसका ट्रूथ वैल्यू हमें आ गया। सेम ऐसे ही इसको भी सॉल्व करना है, पी क्यू आर एस। ये एग्जाम में आएगा नहीं, जस्ट हम प्रैक्टिस के लिए कर रहे हैं, पहले ही मैं बता दे रहा हूँ, और साथ में मैं आईएमपी भी देते जा रहा हूँ। देखो यहाँ पे क्या आएगा, कैपिटल टी, क्यू भी हमारा ट्रू होगा लिखा है, आर को हम क्या लेंगे एफ, और एस को भी हम क्या लेंगे एफ। अब देखो मैंने आपको ये बताया था if then वाला, if first value is true and second value is false then answer is false, otherwise true. First value true, second value false, answer is false, otherwise true. तो ऐसा तो नहीं है ना, तो फॉल्स नहीं आएगा, मतलब इसका आंसर क्या आएगा, ट्रू आएगा। ये इसका भी सेम, ऐसा नहीं है फर्स्ट वैल्यू ट्रू है क्या, सेकंड वैल्यू फॉल्स है क्या, अगर ऐसा होता तो आंसर फॉल्स आता, अदरवाइज कुछ भी आया ट्रू लिखने का, ट्रू लिखा। और के लिए क्या याद कराया, कितने बार याद कराया, both the values are false then answer is false, otherwise true. Both the values are false है क्या, नहीं है ना, तो फॉल्स नहीं लिखने का, क्या लिखेंगे उसका उल्टा, ट्रू। नेक्स्ट है इसके बाद, अब देखो यहां पे ये भी क्वेश्चन सॉल्व करा दे रहा हूं, Q R negation P and S. अब देखो ये सॉल्व कैसे करना है, यहां पे क्यू है तो यहां पे क्या आएगा, यहाँ पे आर है, यहाँ पे क्या आएगा एफ, यहाँ पे फिर से हम ट्रू लेंगे और यहाँ पे एस मतलब क्या लेंगे, एफ लेंगे। तो फाइनली अब देखो यहाँ पे एंड है, both the values are true then answer is true, otherwise false. Both the values are true नहीं है तो मतलब फॉल्स होगा। निगेशन ऑफ ट्रू, इसलिए मेरा फर्स्ट लेक्चर देख लेना भाई, निगेशन ऑफ ट्रू उल्टा फॉल्स आएगा और यहाँ पे ऐसा। अब देखो यहाँ पे पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, एंड के लिए हम क्या याद रखते हैं, both the values are true then answer true, otherwise false. तो both the values are true है क्या, नहीं है। अगर both the values are true होता तो ट्रू लिखते और नहीं है तो फॉल्स। तो इसलिए यहाँ पे क्या लिखेंगे फाइनली, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, फॉल्स। और, और के लिए हमने क्या याद रखा, both the values are false then answer is false otherwise true. तो both the values are false मिल गया ना, तो इसलिए क्या फॉल्स आया। बहुत सिंपल सा है, कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल है। देखो एक क्वेश्चन तुम्हें दिया हूं सॉल्व करने के लिए, ये तुम सॉल्व करना, ये भी बहुत सिंपल सा, तुम्हें ऐसा लग रहा हो कि बहुत हार्ड है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। देखो ये देखो सॉल्व कर रहा हूँ, पी की जगह पे क्या आएगा टी, ब्रैकेट सब प्रॉपर रखना, क्यू की जगह पे क्या आएगा टी, आर की जगह पे क्या आएगा एफ, ब्रैकेट क्लोज। <coughs> यहाँ पे क्यू की जगह पे क्या आएगा टी, आर की जगह पे क्या आएगा एफ, पी की जगह पे क्या आएगा टी और आर की जगह पे क्या आएगा एफ। अब देखो यहाँ पे T and bracket negation T and F bracket close. मैं चेक कर रहा हूँ कि मैंने प्रॉपर ब्रैकेट दिया है कि नहीं, सब यस दिया है, हाँ दिया है, कुछ मिस्टेक। अब फटाफट बस एक एक ब्रैकेट सॉल्व करते जाओ। देखो इसको सॉल्व कर सकते हो, इसको एफ लिख सकते हो, निगेशन ऑफ टी एफ होगा, ये ब्रैकेट में एफ पहले निगेशन सॉल्व होता है, देन इसके बाद यहाँ पे ये डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हो क्योंकि इसमें निगेशन नहीं है, एंड है, both the values are true then answer is क्या आएगा, ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स। तो यहाँ पे both the values are true है क्या, नहीं है, तो आंसर क्या आएगा फॉल्स। यहाँ पे देखो both the values are true होगा क्योंकि एंड है, both the values are true होगा तो आंसर ट्रू लिखेंगे, अदरवाइज फॉल्स, तो ये भी फॉल्स आएगा क्योंकि दोनों वैल्यू ट्रू नहीं है। अब देखो यहाँ पे, अब इसे हम सॉल्व कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे ये एफ होगा, देखो एंड है, both the values are true होगा तो आंसर हम क्या लिखेंगे, ट्रू, अदरवाइज फॉल्स, तो दोनों ट्रू नहीं है तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा। और इसको तो डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हो। देखो और है, और के लिए मैंने क्या याद कराया था, both the values are false then answer क्या आएगा, फॉल्स आएगा, अदरवाइज ट्रू, तो दोनों फॉल्स है ना इसलिए फॉल्स लिखा, अगर नहीं होगा तो ट्रू लिख दूंगा। अब देखो यहाँ पे एंड है, एंड के लिए क्या याद करा था, both the values are true then answer true, पर ऐसा तो नहीं है तो इसलिए यहाँ पे क्या आएगा, फॉल्स आएगा और फॉल्स। और, और में क्या आता है, अगर both the values are false हैं तो आंसर क्या आता है, फॉल्स, अदरवाइज ट्रू। बहुत सिंपल सा है। देखो यहाँ पे write the negation of the following, ये भी बोर्ड एग्जाम्स में आएगा नहीं क्वेश्चन में, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अच्छे लोगों से पढ़ना, अलग होता है। पढ़ने के लिए बुक में बहुत कुछ है, पढ़ने के लिए आप पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे, पर आपको ये नहीं समझेगा कि 24 आवर्स के प्रिपरेशन में बोर्ड एग्जाम्स देना है। मतलब आज एग्जाम दे के आओगे, 24 आवर्स के बाद दूसरा एग्जाम देना है। तो इतने देर में मुझ, मुझे क्या पढ़ना है? मैंने बोला ना इस एक्सरसाइज में बस क्वेश्चन नंबर थर्ड इंपॉर्टेंट है, बाकी पढ़ने के लिए आपको बहुत कुछ पढ़ना है। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, राइट द निगेशन, जस्ट उल्टा लिखना है। जहां पे नॉट नहीं है वहां नॉट लेकर आ जाओ, और जहां नॉट है वहां पे नॉट हटा दो। ये एग्जाम में आने वाला भी नहीं है। देखो लिखा लिखा Tirupati is in Andhra Pradesh, क्या लिखोगे? Tirupati is not in Andhra Pradesh, बस ये आएगा क्या? आपको लग रहा है आएगा? नहीं आने वाला है। बाद में three is not a root of equation something जो भी दिया है, क्या लिखोगे? नॉट हटा दोगे। जहां नॉट नहीं है वहां नॉट लेकर आओ, जहां नॉट है वो नॉट हटा दो। ये नॉट हटा के सिंपल सा स्टेटमेंट लिख दो। यहां पे नॉट लेकर आ जाओ, यहां पे भी नॉट लेकर आ जाओ, हाँ। और जहां पे ऐसा है, ऐसा सिंबल है, या तो तुम उसको कट भी कर सकते हो, ये भी कर सकते हो, या तो उसका अपोजिट लिख दो, ये भी लिख सकते हो, इसको ऐसा भी लिख सकते हो, सेवन प्लस थ्री फाइव, या तो आप ऐसा कट करके कट करके भी कर सकते हो, दोनों में से कुछ भी कर सकते हो। ये परफेक्ट है, ये भी चलेगा। ओके, तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट एक्सरसाइज आज पूरी तरह से फिनिश हो गया। बस आपके प्यार और सपोर्ट की जरूरत है। आपको लेक्चर चाहिए ना, शेयर करो। आपका भाई बोल रहा है लेक्चर पूरा का पूरा आपको जल्दी का जल्दी देगा, ऐसी मस्ती कर रहा हूं। शेयर तो करो, सबसे पहले कमेंट करोगे सर लेक्चर जल्दी जल्दी डालो, छह महीने में हमारे एग्जाम्स आने वाले हैं, सपोर्ट तो दिखाओ। पूरा का पूरा बस ट्वेल्थ का ही लेक्चर डाल देंगे, छह महीने क्या पूरा रात दिन एक कर देंगे, बस आप सपोर्ट दिखाओ। थैंक यू सो मच दोस्तों, दिल से थैंक्स। जय हिंद दोस्तों।